ओम श्यंतिन ओम श्यंतिन हमें बहुत शक्ति साली बनना है अच्छल डोल होना है और निर्भे भी बनना है जैसे जैसे समय आगे बढ़ता जाएगा इस धर्ती पर संपोर्ण विश्व में पह का माहूर जाद पैदा होगा और एक समय ऐसा भी आ जाएगा संसार के अधिकतम लोग भैभीत होगे सब कुछ निश्चित हो जाएगा दुनिया में यह फरा तफरी हो जाएगी किसी को अपने भविश की चिंता होगी भैभीत होगे किसी को नोकरियों की चिंता होगी भैभीत होगे क्या होगा बच्चों का क्या होगा महो बहुत भैभी पैदा करता है जिसका जहां भी महो है जब वो उसे जाता हुआ देखेंगे तो चिंताएं भी होंगी लेकिन साथ में ये चिंता भै भी पैदा करेंगी, पाप भी मनुष्च को डराता है, पाप आत्माएं भी बहुत भैभीत होंगी, जनोंने दूसरों को सताया है। जिन्होंने दूसरों की जमीने हड़पी हैं, जिन्होंने गलत काम बहुत किये हैं, दूसरों को परिशान किया है, दबाया है, वो सब भैभीत होंगे, क्योंकि इस रष्टी चक्र ऐसे ही होगा, क्यों राज समझ लें? जैसे जब किसी मनुस का अंतिम समय होता है, उसके मत्यू समीप होती है, तो उसके बहुत सारे कर्म उसके सामने आने लगते हैं, वो भैभीत होता है, वही चीज उसको यमदूतों का अनुभग कराती हैं, ऐसे ये पूरी श्रष्टी का अंता गया है, सब को घर जाना है, तो स सबके पापकरम भी उनके सामने इमर्ज हो कर आएंगे, और वे उन्हें बहुत डराएंगे, जिन्होंने दूसरों को बहुत डराया है, अब वे कर्म, उनको भैभीत करेंगे, सोने नहीं देंगे. इसलिए हमें निर्भय बनने की ज़ुरत है, पुन्यात्मा बनने की ज़ुरत है जो पुन्यात्माएं हैं जिनको भगवान का साथ मिला है और जो स्वदर्शन चक्रधारी बन गए है कि हमें अब सब कुछ छोड़ कर घर वापिस जाना है ये पुरानी दुनिया यहां के वैभव जो कुछ भी दिखाई देते हैं सब कुछ छोड़ कर घर वापिस जाना है वो निर्भय हो जाएंगे, देह से भी महो निकल जाएगा क्योंकि म्रत्यू उनके लिए एक वस्त उतारने के समान होगी वो खुछी-खुछी सिम्रत्यू का वरण करेंगे कोई इस देवी भैवीत हो, तो उसकी जितने भक्त हैं वो भी तो भैवीत हो जाएगे ना कोई राजा भैवीत हो, तो उसकी समस्त पढ़जा भी भैवीत हो जाएगी तो हम भी ऐसे जिम्मेदार हैं, हमें अपने को निर्भय बनाना है, बहुत शक्ती साली बनाना है उन सबी के master मुक्तिदाता भी हम हैं, उनको स्यम्ति देने वाले घर वापिस भेजने वाले हम हैं, इसलिए हमें उनसे डरने की जरुरत नहीं, उनके लिए स्रेष्ट भावनाएं, अपने सुन्दर vibrations भेजने की आवज सकता है, तो हम अपनी सक्तियों को पहचाने, अपनी सक्तियों को जागरित करें, हम बहुत सक्तिसाली हैं, सर्व सक्तिवान के बच्चे बहुत सक्तिसाली हैं, उन्होंने हमारे सिर पर अपना हाथ रखकर हमें सक्तियां प्रदान कर दी हैं, blessings दे दी हैं, हम उनकी छत्र चाया में भी स रख्षित हैं निर्भें हैं रही बात आपके बच्चों की आपके परिवार की आप स्वयम सब के लिए छत्र चाया बन जाओ आप उनके लिए मास्टर रख्षक बन जाओ अगर आप बहुत सक्तिसाली होगे और लंबे समय से इस स्वमान का अभ्यास किया होगा कि मैं मास्ट और विश्व रख्षक हों तो आप अपने परिवार के लिए भी रख्षक बन जाएंगे तो आईए हम बहुत पावर्फुल बनें निर्भें बनें किसे विशन्सकार को अंतरमन से निकाल दें आप सब को बहुत बहुत थैंक्स ओम च्छान्ति